स्वागत है आप सभी का H L Tricky GK channel पर। तो इस टॉपिक से संबंधित इसके पिछले वीडियो में हमने 25 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा किया था। अब हम प्रश्न नंबर 101 से चर्चा करेंगे। अगर वो वीडियो आपने मिस किया है तो आप हिंदी वाले प्लेलिस्ट में जा करके इन तमाम महत्वपूर्ण प्रश्नों को आप देख सकते हैं, क्योंकि हिंदी सभी परीक्षाओं में अक्सर पूछा जाने वाला सब्जेक्ट है, इसलिए एक बार देख लीजिएगा इन प्रश्नों को। चार शब्दों के आगे उनके विशेषण शब्द दिए हुए हैं, जिनमें एक विकल्प सही नहीं है, उसे चयनित कीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मृत मरत, ये सुमेलित नहीं है। बाकी भूमि का भौम, लाठी का लठैत और रस का रसिक, ये विशेषण शब्द दिए हुए हैं, ये विकल्प सही है। बाकी मृत्यु का मरत ये गलत है। क्वेश्चन नंबर 102, जी हाँ, इसका देखिएगा मृत्यु शब्द का विशेषण होता है मृत। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर 102, विशेषण के चार भेदों के सामने शब्द दिए हुए हैं, जिनमें एक का शब्द सही नहीं है, उसे चयनित कीजिए। इसका सही उत्तर क्या होगा? इसमें देखिए स्टार बना हुआ है, यहाँ पर देखिएगा जो चारों विकल्प विशेषण के भेद एवं उनके उदाहरण की दृष्टि से संगत दृष्टि से संगत है, यानी ये प्रश्न जो है त्रुटिपूर्ण है। इसका मतलब ये गुणवाचक विशेषण क्या है? सुगंधित, ये भी सही है। परिमाणवाचक विशेषण बहुत, ये भी सही है। संख्यावाचक विशेषण ये भी ढाई होगा, सही है। सार्वनामिक विशेषण कोई, ये भी सही है। तो इसमें चारों ऑप्शन सही दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 103, नीला साड़ी में कौन सा विशेषण है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा गुणवाचक विशेषण। जो संज्ञा या सर्वनाम के गुण या दोष प्रकट करें उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। 104, अत्यंत शब्द में कौन सा क्रिया विशेषण है? जी हाँ, इसका सही उत्तर क्या होगा? परिमाणवाचक। जी हाँ, जो अविकारी शब्द किसी क्रिया के परिमाण अथवा निश्चित संख्या का बोध कराते हैं उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहा जाता है। जैसे बहुत, अत्यंत, पूर्णतया, अधिक, कुछ, थोड़ा, यथेष्ट, इतना, उतना, कितना। तो ये जो क्रिया विशेषण है वो एक प्रकार का अविकारी शब्द है, जिसमें किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जा सकता। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का वाक्य होगा। सही उत्तर क्या होगा इसका? वह बहुत थक गया है, ये परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 106, कृष्णा धीरे धीरे चला वाक्यांश में धीरे धीरे शब्द में किस प्रकार की क्रिया विशेषण का रूप है?
सही उत्तर हो जाएगा रीतवाचक क्रिया विशेषण, जिसमें हैबिट बताई जाती है, आदत बताई जाती है, उसे रीतवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। या फिर जो आविकारी शब्द किसी क्रिया की रीत, पद्धति या तरीका यानी ढंग का बोध कराते हैं, उन्हें रीतवाचक क्रिया विशेषण कहा जाता है। जैसे सचमुच, ठीक, सहसा, धीरे धीरे, अवश्य, कदाचित, यथासंभव, तेज, अतः, इसलिए, क्योंकि, नहीं, मत, कदाप, तो, ही इत्यादि, ये सभी शब्द रीतवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आते हैं। और रीतवाचक क्रिया विशेषण एक प्रकार का आविकारी शब्द है। आविकारी शब्द उसे कहते हैं जो न क्रिया, न कर्ता, न वचन, न लिंग के अनुसार परिवर्तन नहीं किया जा सकता। क्वेश्चन नंबर 107, नीचे बने विराम चिन्हों में अपूर्ण विराम चिन्ह के विकल्प की पहचान कीजिए। जी हाँ, इसका सही उत्तर हो जाएगा अपूर्ण विराम का चिन्ह, ये सी वाला ऑप्शन इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर 108, विराम चिन्ह का नाम है, तो विराम चिन्ह का नाम क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ये, ये जो विराम चिन्ह है, जो चिन्ह बना हुआ, इस चिन्ह का नाम बताना है, तो ये हो जाएगा हंस पद विराम चिन्ह, यानी कि त्रुटि बोधक, यानी कि जो, अ, शब्द या अक्षर लिखने के दौरान छूट जाता है, छूटे हुए शब्दों या अक्षरों को, अ, हंस पद या त्रुटि बोधक इस चिन्ह का प्रयोग करके छूटे हुए शब्द या दो ऊपर लिख, लिख देते हैं। जैसे राम कल दिल्ली जाएगा, तो उसमें आप जैसे कहीं छूट जाए तो उसके लिए हंस पद या त्रुटि बोधक चिन्ह का प्रयोग कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 109, इस वाक्य में कितने विराम चिन्ह लगने चाहिए? तो ये है, आज तो आपने इतना कष्ट किया, इतनी लंबी यात्रा, क्योंकि अब स्नान ध्यान भोजनादि करके कुछ विश्राम कर लें। ये वाक्य इसमें कितने विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाएगा ये बताना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा छह विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाएगा। अब यहाँ पर आइए देखिए, इसका डिस्क्रिप्शन देख लीजिए। तो छह विराम चिन्ह कौन कौन से, एक ये हो गया, अस्तु के बाद लगेगा, एक किया के बाद लगेगा, दो हो गया, और एक क्वेश्चन मार्क लगेगा क्योंकि ये तीन हो गया, चार हो गया यहाँ पर, इसके अलावा ये पाँच हो गया, और एक कहाँ पर लगा है ये ध्यान देना है। तो यहाँ पर अस्तु के स्थान पर हो गया एक, दो, तीन, इसके अलावा ये स्नान ध्यान इसके बीच में लगा हुआ चार, ये पाँच और ये लास्ट वाला छः। इस तरीके से आपको समझना है, छः इस तरीके से होंगे। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 110, लाहर के इन पर्यायवाची शब्दों में से एक गलत है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा दुकूल, ये गलत है। बाकी बीच, तरंग, हिलोर, जी है, ये जो है लहर का पर्यायवाची है। इसके अलावा दुकूल लहर का पर्यायवाची नहीं है। इसके अलावा इस प्रकार और भी देखिए, परिधान यानी कपड़ा के पर्यायवाची शब्द हैं वसन, पहरावा, चीर, पट, वसन, वस्त्र, दुकूल, ये सब कपड़ा के पर्यायवाची हैं, जबकि हिलोर, उर्मी, तरंग, विचि और लहरी ये लहर के पर्यायवाची शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर 111, जी हाँ, इंद्र का पर्यायवाची कौन सा शब्द है जो इंद्र का पर्यायवाची है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मधवा। शुक्र, सुरपत, देवराज, पुरंदर, सचिपत, अमरपत, देवेश, सुरेश, कौशिक, ये सभी इंद्र के पर्यायवाची हैं। क्वेश्चन नंबर 112, पुत्री का पर्यायवाची नहीं है। इसमें कौन सा पुत्री का पर्यायवाची नहीं है? दारा पुत्री का पर्यायवाची नहीं है, जबकि तनया, सुता और तनुजा ये सभी पुत्री के पर्यायवाची हैं। इसके अलावा भार्या, दारा, जाया, अर्धांगिनी, औरत, जोरू, घरवाली, कांता, वामा, बल्लभा, सहभागिनी, सहगामिनी, ये सभी शब्द जो है पत्नी के पर्यायवाची हैं। क्वेश्चन नंबर 113, विषाद का विलोम क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा हर्ष। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 114, निर्माण का विलोम क्या हो जाएगा? तो निर्माण का विलोम जो हो जाएगा नाश, ध्वंस एवं विनाश तीनों ही निर्माण के विलोम है। नाश, विनाश और ध्वंस यानी उपर्युक्त सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 115 क्या है? निम्नलिखित में राग का विलोम कौन सा शब्द होगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा विराग। इसके अलावा 116 की बात करें, इनमें से साधारण का समानार्थक शब्द क्या होगा? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा सामान्य। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 117 की, पर्याप्त का समानार्थक शब्द क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा पर्याप्त का यथेष्ट। क्वेश्चन नंबर 118, भोजन का समानार्थक क्या होगा ये बताना है। सही उत्तर हो जाएगा असन। असन, भोजन, खाना, भोज पदार्थ, खाद, खाद्य पदार्थ, खाद्य वस्तु, खुराक, आहार सामग्री, भोज, ये भोजन के समानार्थक या पर्यायवाची शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर 119, जिस पर आक्रमण किया गया हो उसके लिए एक शब्द के लिए क्या होगा? सही उत्तर हो जाएगा आक्रांत। अब बात करते हैं, और जिस पर आक्रमण ना किया गया हो वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा अनाक्रांत। 120, मार्ग में किए जाने वाले भोजन को क्या कहते हैं? सही उत्तर हो जाएगा पाथे। जी हाँ, इसी तरह कुछ महत्वपूर्ण वाक्यांश उनके एक शब्द हैं जो प्रमाण से सिद्ध हो उसे कहेंगे प्रमेय, और जिसे तौला या मापा जा सके उसे कहते हैं परिमेय। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 120, सर्वज्ञ के लिए कौन सा वाक्यांश के लिए सही होगा? जी हाँ, इसका सही उत्तर हो जाएगा सब कुछ जानने वाला। 122 रिटायर के लिए ठीक हिंदी शब्द होगा। सही उत्तर हो जाएगा पद मुक्त। फार्मर का हिंदी रूपांतरण भूतपूर्व होता है, जबकि रिटायर का हिंदी रूपांतरण पद मुक्त होता है। 123 एक शब्द का अर्थ है कठोर। इसमें से कौन से शब्द का अर्थ होता है कठोर? परुष शब्द का अर्थ होता है कठोर। इसके अलावा कठिन, दुष्कर, दृढ़, सख्त, कड़ा, निष्ठुर, संग दिल इत्यादि कठोर के समानार्थी शब्द हैं। वन टू फोर एक शब्द बौद्ध भिक्षु का अर्थ क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा श्रमण। श्रमण बौद्ध भिक्षु को कहा जाता है। ऋषि, मुनि, यति, संन्यासी, तत्वज्ञ, तपस्वी ये साधु के पर्यायवाची हैं। अब ये देखिएगा ऑप्शंस, देवर का तत्सम क्या होगा? संस्कृत शब्द बताना है, तो देवर का हो जाएगा द्विवर। तो ये थे हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। हमारे वीडियोस को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।